जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का राजस्थान के सबसे लोकप्रिय चैनल Study Exam Academy पर। नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और गवर्नमेंट जॉब की न्यूज़ पाने के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। एक नई वैकेंसी आई हुई है राजस्थान में। क्या ये वैकेंसी राजस्थान की है? तो हाँ बिल्कुल, राजस्थान वाले इसमें फॉर्म भर सकते हैं। उसके अलावा राजस्थान के बाहर के कोई स्टेट के विद्यार्थी है, कोई भी इंडिया, किसी इंडिया के किसी भी कोने से हो आप, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। ये वैकेंसी निकली है बीएसएफ, जिसको आप जानते हो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इसके अंदर ये वैकेंसी निकली है। योग्यता सिर्फ दसवीं पास इसमें मांगी गई है और एज लिमिट में यहाँ पर छूट भी दी गई है और महिला पुरुष दोनों के लिए सीधी भर्ती है। क्या भर्ती है, इसकी प्रोसेस क्या है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको दिखाकर पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ। सबसे हम पहले बात करते हैं एज लिमिट की, तो इसमें तीन पोस्टें, अलग अलग पोस्टें आई हुई है बीएसएफ में। एक तो कांस्टेबल स्टोरमैन की है, इसके अंदर यदि आपकी आयु 20 से 25 ईयर्स है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा ओबीसी, एससी, एसटी वालों को एज में छूट भी दी गई है। इसके अलावा असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यानी कि असिस्टेंट रेडियो मैकेनिक की है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं अलग है, यहाँ पर थोड़ी छूट है अट्ठाईस साल तक। इसके अलावा असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यहाँ पर एयरक्राफ्ट मैकेनिक की है, जिसके अंदर भी अट्ठाईस साल तक क्लोजिंग डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पर एस सी एस टी वालों को पाँच साल, ओबीसी को तीन साल की, एक सर्विसमैन को तीन साल मिलिट्री सर्विस के बाद आपको एज में छूट दी गई है। इसके अलावा भी आप यहाँ पर पूरी जानकारी इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ले सकते हैं, जो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आगे बात करते हैं, ये अलग अलग पोस्ट है, यहाँ पर इसके अंदर क्या क्या एजुकेशन वहाँ पर डिग्री वगैरह मांगी गई है, तो आप इसके अंदर पूरी जानकारी ले सकते हैं। लेकिन इसमें एक ऐसी भी पोस्ट है कांस्टेबल वाली, जिसके अंदर आप टेंथ पास है तो भी भर सकते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड में इसमें अंदर क्या होने वाला है, तो हाइट मेल की एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल की एक सौ पचास सेंटीमीटर, चेस्ट सेवेंटी सिक्स से एटी सेंटीमीटर, फीमेल को यहाँ पर चेस्ट वगैरह नहीं चाहिए और वेट वगैरह यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर बात करें कांस्टेबल स्टोरमैन की, तो इसके अंदर यहाँ पर थोड़ा देख सकते हैं एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल की चाहिए हाइट, फीमेल की एक सौ पचास सेंटीमीटर, चेस्ट अस्सी से पिचासी सेंटीमीटर यहाँ पर मांगा गया है। यहाँ पर बात करें मेडिकल की, तो आपका मेडिकल वगैरह टेस्ट होगा इस सब इंस्पेक्टर वगैरह में। और आगे यहाँ पर और बात करते हैं, पूरी जानकारी आपको दे देते हैं एक बार कांस्टेबल की ओर। यहाँ पर रिटन एग्जाम होगा, जिसके अंदर पूरा सौ नंबर का पेपर होगा, सौ परसेंट आएंगे, दो घंटे का हमको टाइम दिया जाएगा, जिसके अंदर जीके वगैरह, इंग्लिश है, न्यूमेरिकल वगैरह और टेक्निकल सब्जेक्ट भी आएगा। सभी के पच्चीस पच्चीस परसेंट आपके आने वाले हैं। और पेपर को पास करने के लिए जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी कैटेगरी को पचास परसेंट नंबर लाना ज़रूरी है, एससी एसटी कैटेगरी को पैंतालीस परसेंट, यानी पूरे पेपर का इतने नंबर आपके आते हैं तो आपको पास माना जाएगा। इसके अलावा फिजिकल टेस्ट माने पीईटी, जिसके अंदर इसके अंदर आठ मिनट आपका टाइम दिया जाएगा, बिल्कुल आठ मिनट का टाइम दिया जाएगा। मेल को सोलह सौ मीटर दौड़ होगी, ठीक है, फीमेल को बारह मिनट का टाइम दिया जाएगा। इसके अलावा स्टैंडिंग ब्रॉड जंप चार फीट का होगा, तीन फीट। इसके अलावा पूरी जानकारी लॉन्ग जंप, हाई जंप आप देख सकते हैं, ये जो भी होते हैं एग्जाम में वो सारे होने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पर बात करें फिजिकल टेस्ट, तो इसके अंदर बात करें तो पाँच किलोमीटर की दौड़ होगी पुरुषों की, और इसके अंदर जो दूसरी पोस्ट है इसके अंदर सोलह सौ मीटर की दौड़ होगी फीमेल की, आठ मिनट साढ़े आठ मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। ये यहाँ पर हो गई एक्स सर्विसमैन यानी कांस्टेबल वालों के लिए, और इनका जो है यही है सेम ये पेपर वगैरह सौ नंबर का यहाँ पर होने वाला है, जिसके अंदर कोई भी उम्मीदवार जो भी इसके अंदर फॉर्म भरना चाहता है बिल्कुल भर सकता है। बाद में आपका मेडिकल वगैरह होगा, रिटर्न वगैरह होने के बाद, फिजिकल वगैरह होने के बाद, और आपका फाइनल रूप से यहाँ पर सिलेक्शन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर ये है पूरी जानकारी। ये इसका हेडक्वार्टर दिल्ली वगैरह है। यहाँ पर आप ऑफलाइन भी भेज सकते हैं या ऑनलाइन इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot B S F dot government dot in पर जाकर आप इसका आवेदन कर सकते हैं। आवेदन फीस की बात करें तो आपकी आवेदन फीस यहाँ पर सौ रुपये रखी गई है। और आवेदन कब से कब तक करना है, सत्ताईस तारीख से आवेदन स्टार्ट हो चुका है और 26 जुलाई 2021 तक आप इसका आवेदन कर सकते हैं, रात्रि 12 बजे से पहले पहले। कांस्टेबल जो स्टोरमैन है इसके अंदर जो वैकेंसी है वो है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेक्शन वो सिर्फ स्टोरमैन की है। इसके अंदर स्टोरमैन वाले स्टोरमैन के अंदर कोई भी विद्यार्थी है वो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकता है। बिल्कुल यहाँ पर according physical standard mention of para यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी है। यहाँ पर योग्यता की बात करें कि कौन कौन इसके अंदर आवेदन कर सकता है, तो असिस्टेंट एयरक्राफ्ट मैकेनिक यहाँ पर इसके लिए जो भी विद्यार्थी तीन, जिन भी स्टूडेंट्स के साथ तीन ईयर्स का डिप्लोमा है वो इसे रिलेटेड ट्रेड का, तो यहाँ पर वो फॉर्म अप्लाई आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा group X diploma issue by Indian air force का है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, यानी इसके अंदर डिप्लोमा मांग लिया गया है। यहाँ पर रेडियो मैकेनिक के अंदर इसके अंदर भी इसका डिप्लोमा यहाँ पर मांगा गया है। कांस्टेबल स्पोर्ट्समैन स्टोरमैन की बात करें तो इसके अंदर आप देख सकते हैं। इसके अलावा आपको देख सकते हैं पास विद साइंस और यहाँ पर क्वालिफिकेशन बोर्ड वगैरह की यदि पास हैं तो आप कर सकते हैं। इसके अलावा दो ईयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट होना चाहिए स्टोर का, तो इसके अंदर आप आवेदन कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर पहले क्वालिफिकेशन देकर उसके बाद में इसका आवेदन आप आसानी से कर देना, नोटिफिकेशन आराम से पढ़ लेना।